अक्सर आपको बहुत सारी फ़ोन कॉल्स आती होंगी जिसमें आ, ये कहा जाता है कि अगर आपको किसी भी तरह का कोई लोन चाहिए तो आपको झट से लोन मिल जाएगा, यानी कितना भी लोन आपको चाहिए वो लोन तुरंत से आपको मिल जाएगा बिना किसी ज़्यादा तामझाम के। और कई बार ऐसा देखा भी गया है कि लोग इनके झांसे में भी आ जाते हैं। दरअसल इस तरह की जितनी भी apps होती हैं वो ग्राहकों को बहुत तरह के इस तरह के ऑप्शंस देती हैं और ऑफर्स देती हैं जिसमें ग्राहक को लगता है कि इससे ज़्यादा सहूलियत यानी कि सुविधाजनक और कुछ हो ही नहीं सकता। तो RBI ने फटाफट लोन देने वाले इन apps से पहली बात तो लोगों को बचने के लिए कहा है और ये भी कहा है कि आप alert रहिए, क्योंकि कर्ज से परेशान होकर खबर ये आई थी कि आंध्र प्रदेश के तीन लोग जिन्होंने सुसाइड कर लिया। तो इसी को लेकर अब RBI ने सवालों के घेरे में आई डिजिटल मनी लॉन्ड्रिंग apps को लेकर ग्राहकों को सचेत रहने की चेतावनी दी है और सीधे तौर पर कहा है कि अगर इस तरह का कोई भी लुभावना ऑफर आता है तो आप ऑफर लेने के बजाय इस तरह की apps के बारे में शिकायत ज़रूर करें। अब ये मामला सामने कैसे आया ये भी हम आपको बताते हैं। दरअसल गुरुग्राम और हैदराबाद में कुछ इस तरह के apps और सेंटर्स चल रहे थे जहां पर छापा मारा गया। तो छानबीन में पता चला कि जो सारा गोरख धंधा है वो जकार्ता से चलता है और इसमें चीनी नागरिकों के भी शामिल होने का संदेह जताया जा रहा है। तो हैदराबाद के joint police commissioner Ashwini Mohanty ने ये बताया कि इन चारों ऑफिसेस में तीस लोन apps चल रहे थे जिन पर छापा मारा गया और तब जाकर इस मामले का खुलासा हुआ। अब परेशानी का आलम ये देखिए कि हैदराबाद के एक सॉफ्टवेयर इंजीनियर और एक महिला एग्रीकल्चर ऑफिसर समेत तीन लोग सुसाइड कर चुके हैं। दरअसल हुआ ये कि इस तरह की जो apps होती हैं या फिर इस तरह के जो कॉल सेंटर्स चलते हैं इसमें लुभावनी ऑफर्स देकर आपके अकाउंट में पैसा डाला जाता है और फिर उसके बाद बार बार आपको कॉल करके परेशान किया जाता है, क्योंकि आपको लोन डिफॉल्टर की लिस्ट में डाल दिया जाता है। यानी अगर आप लोन चुकाने में ज़रा सी भी देरी करेंगे तब भी कॉल कर करके आपको इतना ज़्यादा परेशान कर दिया जाता है कि नौबत यहाँ तक आ जाती है। अब ऐसा नहीं है कि लोगों ने शिकायत नहीं की, पुलिस का भी ये मानना है कि इस तरह की बहुत सारी शिकायतें उसके पास आए दिन आती रहती हैं। इसी के बाद RBI ने संज्ञान लेते हुए लोगों को कहा कि जब भी इस तरह के कोई फ़ोन कॉल्स या फिर कोई apps पर आप जाते हैं जहां पर लुभावने ऑफर्स देकर आपको लोन दिया जाता है तो सबसे पहले जांच परख लें अच्छी तरीके से और फिर उसके बाद कोई भी कदम आगे बढ़ाया जाए। और इसी के तहत अब RBI ने कुछ ऐसे टिप्स भी दिए हैं जिनको फॉलो करके आप इन कंपनियों के झांसे में आने से बच सकते हैं। वो टिप्स क्या हैं वो जान लीजिए। RBI ने ये कहा है कि ग्राहकों को कभी भी के वाई सी दस्तावेजों के प्रति बगैर पहचान वाले व्यक्ति अपुष्ट अनधिकृत ऐप को नहीं देना चाहिए और ऑनलाइन शिकायत दर्ज कराने के लिए इस तरह के apps और बैंक खाते की सूचना समेत पोर्टल के माध्यम से संबंधित कानून प्रवर्तन एजेंसियों को देनी चाहिए। अब इसके साथ ये भी चेक करना बहुत ज़रूरी है कि जो लोन आप ले रहे हैं वो किसी रजिस्टर्ड एन बी एफ सी द्वारा ही दिया जा रहा है या फिर नहीं। यानी जो भी कंपनी आपको लोन दे रही है उसमें ये चीज़ स्पष्ट होनी चाहिए कि कहाँ से वो लोन दिया जा रहा है और साथ ही साथ डिजिटल लेंडिंग प्लेटफॉर्म में उस बैंक और एन बी एफ सी का खुलासा ग्राहकों के सामने ज़रूर करना चाहिए और इसी के माध्यम से लोन दिया जाना चाहिए। और रिजर्व बैंक ने आगे ये भी कहा है कि अगर इस तरह की जानकारी आपको मिलती है तो उनकी वेबसाइट पर जाकर पूरी डिटेल भी खंगाली जा सकती है। यानी लोन लेने से पहले, जहां से भी आप लोन ले रहे हैं, किसी के झांसे में आने से पहले उसको अच्छे से जान परख लीजिए और फिर उसके बाद आगे कोई कदम उठाइए।